ओके, तो आपको क्या लगता है कि मारुति सुजुकी की जो कार्स हैं वो इंडिया में इतना ज़्यादा क्यों बेची जाती हैं? इंडिया में जो दो कार बेची जाती हैं उनमें से एक कार मारुति सुजुकी की होती है। मारुति सुजुकी का जो मार्केट शेयर है वो 50% से ज़्यादा का है। इस Video me Ham यही चीज़ जानने वाले हैं कि इंडिया में मारुति सुजुकी इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों है और इनकी कार्स को इतना ज़्यादा क्यों लोग पसंद करते हैं, काफ़ी सारे सेफ्टी रिलेटेड कंप्रोमाइजेस के साथ भी। वीडियो को पॉज कीजिए और पहले कमेंट में जाके लिखिए कि सबसे ज़्यादा लोग मारुति सुजुकी की कार्स को किस वजह से खरीदते हैं। आपको जो भी लगता है वो आप कमेंट में बता सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप ये स्टोरी पूरी जान जाएंगे कि क्यों मारुति सुजुकी की कार्स को सबसे ज़्यादा इंडिया में परचेज किया जाता है। उससे पहले अगर आपको कार से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहेंगी। और चलिए अब आपको बताते हैं कि मारुति सुजुकी का जो मार्केट शेयर है वो 50% से ज़्यादा क्यों है इंडिया के अंदर। सबसे पहले हम मारुति सुजुकी की थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। गवर्नमेंट ने मारुति उद्योग लिमिटेड की शुरुआत की थी 1981 के अंदर। जापान की जो सुजुकी कंपनी है वो इंडिया के अंदर आई, जिसके बाद गवर्नमेंट ने लगभग 74% हिस्सेदारी अपने पास रखी और 26% हिस्सेदारी जो है वो सुजुकी कंपनी को इन्होंने बेच दी। और शुरुआत में ये डील हुई थी कि जो कार्स हैं इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो जापान के अंदर की जाएगी और उसके बाद इन कार्स को इंडिया के अंदर इंपोर्ट किया जाएगा। और कुछ टाइम तक ऐसा हुआ भी। उसके बाद 1983 में मारुति सुजुकी ने अपनी सबसे पहली फैक्ट्री गुरुग्राम के अंदर लगाई। यहां से इन्होंने अपनी सबसे पहली कार 800 को लॉन्च किया, जो कि आपको पता ही है कि इंडिया के अंदर कितनी ज्यादा पॉपुलर कार थी। इस बात का अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं। आज भी मारुति सुजुकी 800 को सुजुकी की क्लासिक कार्स कहा जाता है। और फिर जो कार्स की ग्रोथ है वो काफी तेजी से हो रही थी, जिसको देखते हुए 1992 आते आते सुजुकी ने अपना शेयर बढ़ा के 52% तक कर लिया। फिर उसके बाद 2007 में गवर्नमेंट के पास जो भी शेयर्स थे गवर्नमेंट ने उन सारे शेयर्स को प्राइवेट सेक्टर में बेच दिया। उसके बाद से जो सुजुकी कंपनी है वो ही मारुति सुजुकी ग्रुप को कंट्रोल कर रही है। और सुजुकी ने सन 2016 के अंदर मारुति नाम और लोगों को हटा दिया है। उसके बाद से आपको इनकी जितनी भी कार्स आती हैं अब केवल सुजुकी ब्रांडिंग के साथ देखने को मिलती हैं। इसका रीजन यही है। और अब हम बात कर लेते हैं कि सुजुकी कार्स इंडिया में इतना ज्यादा पॉपुलर क्यों है। इसका सबसे मेन रीजन ये है, इंडिया के अंदर कार्स के ऊपर सबसे ज्यादा टैक्स लिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। अगर कोई भी पेट्रोल कार 4 मीटर से छोटी है और उसका जो इंजन है वो 1200 सीसी से छोटा है तो गवर्नमेंट इसके ऊपर 28% जीएसटी चार्ज करती है और 1% सेस चार्ज करती है, जिसके बाद जो टोटल टैक्स हो जाता है वो 29% का हो जाता है। अगर कोई डीजल कार 4 मीटर से छोटी है और इसके अंदर 1500 सीसी से कम का इंजन लगा हुआ है तो गवर्नमेंट इसके ऊपर 28% जीएसटी और 3% सेस चार्ज करती है, जिसके बाद जो इसके ऊपर टोटल टैक्स होता है वो 31% का हो जाता है। इसके साथ ही साथ अगर आप 4 मीटर से बड़ी कार लेते हैं जिसका इंजन 1.2 लीटर से ज्यादा है, उसके ऊपर गवर्नमेंट 28% जीएसटी और 22% तक सेस लेती है, जिसके बाद जो टोटल इसके ऊपर टैक्स हो जाता है वो 50% तक जाता है, जिसकी वजह से इंडिया के अंदर जो कार्स की प्राइस है वो काफी ज्यादा बढ़ जाती है। और इस टैक्सेशन की वजह से मारुति सुजुकी ने शुरुआत से ही अपनी कार्स की डिजाइन को ऐसा बनाया हुआ है कि इनके इंजन छोटे हैं और इनकी जो लेंथ है कार की वो छोटी है, जिसकी वजह से इनकी कार्स के ऊपर सबसे कम टैक्स लगता है और ये काफी सस्ती कार्स इंडियन मार्केट में बेच पाते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि इंडिया के अंदर जो सबसे ज्यादा लोग रहते हैं वो मिडिल क्लास फैमिलीज रहती हैं, जिसकी वजह से सभी के लिए मारुति सुजुकी की कार्स को खरीदना सबसे ज्यादा आसान हो जाता है। और अब मारुति सुजुकी ने धीमे धीमे इंडिया के अंदर अपना नेटवर्क इतना जबरदस्त बना लिया है कि आप किसी भी एरिया के अंदर चले जाएं, किसी भी सिटी के अंदर चले जाएं, आपको मारुति सुजुकी के जो पार्ट्स हैं वो काफी आसानी से मिल जाते हैं और आप काफी आसानी से मारुति सुजुकी की कार्स की सर्विस वगैरह करवा पाते हैं, जिसकी वजह से भी लोग इनकी कार्स को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। और जो अदर ग्लोबल कंपनीज हैं उनकी कार्स जो हैं वो ग्लोबल स्टैंडर्ड के हिसाब से बनी हुई हैं। अगर वो इंडिया के अंदर अपनी कार्स को बेचना भी चाहते हैं तो उनके ऊपर टैक्स काफी ज्यादा लगता है। और अगर वो किसी भी कार्स को इंडिया के लिए डेवलप करना चाहें तो लगभग 5000 करोड़ रुपए लगते हैं एक कार को स्क्रैच से डेवलप करने के लिए, जिसके अंदर काफी ज्यादा रिसर्च जाता है, जैसे इंजन को बनाने में, गियर बॉक्स को बनाने में और जो सारी चीजें हैं एरोडायनेमिक्स वगैरह, इन सारी चीजों की रिसर्च के अंदर काफी सारा पैसा लगता है, जिसकी वजह से अगर कोई कंपनी इतना बड़ा रिस्क लेती है तो उसको काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा अपने पैसे को रिकवर करने के लिए, जिसकी वजह से जो अदर बाहर की कंपनीज हैं वो अपना कोई नया मॉडल जल्दी डेवलप नहीं करती हैं। और मारुति सुजुकी जो है इन्होंने तो पहले से ही अपने आप को इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाया ही है, जिसकी वजह से इनकी कार्स इतना ज्यादा बेची जाती हैं। और अभी के टाइम में टाटा और महिंद्रा काफी अच्छा कर रहे हैं। और अगर आप देखेंगे तो किसी किसी महीने में टाटा की जो टॉप सेलर कार्स हैं जैसे कि निक्सॉन और पंच, इन दोनों कार्स की भी सेल काफी अच्छी हो रही इंडिया के अंदर। अब 15,000 प्लस यूनिट हर महीने इन कार्स के बेचे जा रहे हैं। तो इससे ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम के अंदर जो टाटा है ये भी कुछ कमाल कर सकता है इंडियन मार्केट के अंदर, क्योंकि एक इंडिया की कंपनी है और ये भी अब अपना काफी अच्छा रिसर्च कर रहे हैं और अपनी डिजाइन वगैरह को इंप्रूव कर रहे हैं। तो इससे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम के अंदर शायद टाटा और महिंद्रा दोनों मिलके इंडियन मार्केट के ऊपर राज करने वाले हैं। तो ये सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से मारुति सुजुकी की कार्स को सबसे ज्यादा इंडिया के अंदर परचेज किया जाता है। बाकी आपको जो भी लगता है कि मारुति सुजुकी की कार्स और किस वजह से इंडिया के अंदर इतना ज्यादा फेमस हैं, ये आप कमेंट में बता सकते हैं। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you. फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में।